आज हम तीसरे भाग में पहुंच गए हैं। वो तीसरे भाग में हमें क्या सिखाते हैं? क्रोध पर काबू पाना। अब मैं आप लोगों से पूछूं, क्या हमें क्रोध करना चाहिए? तो आप में से ज़्यादातर लोग कहेंगे कि हमें क्रोध नहीं करना चाहिए। लेकिन क्रोध जो है वो एक स्वाभाविक चीज़ है, है ना। हम हमारे स्वभाव में है। कई बार हम मतलब कभी ना कभी हमको क्रोध आ ही जाता है। किसी को क्रोध तुरंत आ जाता है, है ना, किसी बात को लेकर। किसी को क्रोध बहुत जल्दी आ जाता है। कुछ लोगों को क्रोध बहुत लेट आता है, वो धैर्यवान होते हैं थोड़े से, बहुत लेट आता है, है ना। तो इस प्रकार कभी ना कभी हम हमारे जीवन में क्रोध करते रहते हैं, ये स्वाभाविक बात है। लेकिन बाइबल इस बारे में इस प्रकार कहती है, इफिसियों चार छब्बीस में लिखा है, क्रोध तो करो लेकिन पाप मत करो। ठीक है, हमें क्रोध जायज बातों में क्रोध करना चाहिए, लेकिन उस क्रोध को हम इस रीति से ना करें कि उस क्रोध की वजह से हम पाप में गिर जाएं। और उसी वचन में ऐसे भी लिख-, लिखता है कि तुम्हारा जो क्रोध है वो सूरज ढलने तक ना बना रहे, शाम तक तुम्हारा क्रोध बना ना रहे। उससे पहले हमें अपने इस क्रोध को समाप्त करना है, जिसकी वजह से, जिसकी, अ, वजह से वो पा-, वो क्रोध हमारे जीवन में आया है, हमें उसको साथ मिलके हमें इस बात को ख़त्म करना है। तो गलत चीज़ों में जो हो, जैसे कि हम, अ, हमारे बच्चे हैं, अगर हमारे बच्चे अपनी पढ़ाई को छोड़ के गेम खेल रहे हैं, टीवी देख रहे हैं, या फिर ऐसे मस्ती कर रहे हैं, तो हमें ज़रूरी है उनको डांटना, ज़रूरी है उनको डांटना, क्योंकि उनको अनुशासित करना ज़रूरी है। जायज़ बात में हमें क्रोध करना ज़रूरी है, बच्चों को डांटना ज़रूरी है, नहीं तो उनका जीवन खराब हो जाएगा, है ना। लेकिन एक, एक वचन को ध्यान में रखते हुए, वचन के सिद्धांतों को ध्यान में रखते हुए हमें क्रोध करने की ज़रूरत है। या हमारे बच्चे कई बार गलत वर्ड का यूज़ करते हैं, गलत शब्दों का, मान लो वो गालियाँ दे रहे हैं, हमें डांटना चाहिए उनको, हमें क्रोध करना चाहिए उनके ऊपर, ताकि वो आगे से ऐसा ना करे। ठीक है, तो ये कुछ जायज़ बातों में हमें क्रोध करना चाहिए, लेकिन एक लिमिट में, एक, एक सिद्धांत, प्रभु के वचन के अनुसार, प्रभु के वचन के अंदर होके हमें क्रोध करना चाहिए। ठीक है, लेकिन कुछ, आ, ज़्यादातर ऐसा होता है कि जो क्रोध है, है ना, बहुत ज़्यादा लोग क्रोध जो है वो इस रीति से करते हैं जिसका परिणाम बहुत कई बार उल्टा हो जाता है, है ना। जायज़ बातों में तो करें, लेकिन ग-, गलत चीज़ों में, गलत तरीके से, आ, हम अपने क्रोध को उमड़ने ना दें। आपको पता है उन्नीस वचन में क्या लिखा है, आइए पढ़ते हैं। लिखा है, हे मेरे प्रिय भाइयों, यह बात तुम जानते हो, इसलिए हर एक मनुष्य सुनने के लिए तत्पर, बोलने में धीरा और क्रोध में धीमा हो, क्योंकि मनुष्य का क्रोध परमेश्वर के धर्म का निर्वाह नहीं कर सकता। क्रोध जो है वो बहुत खतरनाक चीज़ है। एक मिनट का क्रोध हमारे जीवन में एक बड़े तूफान को लेके आ सकता है। एक थोड़ा सा छोटा सा क्रोध हमारे, आ, हम बहुत सारे संकट में, दुख में हमें डाल सकता है। जब क्रोध आता है हमें उस समय समझ में नहीं आता। आपने सुना होगा ना आपने कि मेरे को गुस्सा आया और मुझे कुछ समझ में नहीं आया, बस मेरे से ये हो गया, है ना। तो इस प्रकार के क्रोध से हमें बचने के लिए हम क्या करें? हमें क्रोध से बचने की ज़रूरत है। क्रोध हमसे पाप करवा देता है, क्रोध हमारे जीवन में हलचल मचा देता है। तो इस प्रकार के क्रोध से बचने के लिए हमें क्या करना चाहिए? ठीक है, तो पहली बात जो है वो है, हम क्रोध के परिणाम को हमें समझना चाहिए। क्रोध के कारण क्या हो सकता है, क्रोध क्या हमारी ज़िंदगी में लेके आ सकता है। मैं कुछ बातें बताऊंगा, लेकिन इसके अलावा बहुत सारी चीज़ें होती हैं। आपको पता है, जब क्रोध आता है वो अकेला नहीं आता। वो जब क्रोध, जब गुस्सा जब हमें आता है वो अकेला नहीं आता। क्रोध का एक बहुत बड़ी फैमिली है, बहुत बड़ी फैमिली है, बहुत बड़ा परिवार है। क्या क्या आता है जब क्रोध हमें आता है? तो क्रोध जिद को लेके आता है, जिद के साथ में आता है। जिद्दी हो जाते हैं हम किसी बातों को लेकर। क्रोध के कारण, क्रोध के कारण हम जिद्दी हो जाते हैं। क्रोध घमंड को लेके आता है और घमंड के कारण भी क्रोध आ जाता है। उसकी हिम्मत कैसे हुई, उसने मेरे को ऐसे बोल दिया, तूने बोल कैसे दिया, तुझे पता नहीं मैं कौन हूं। घमंड को लेकर आता है। क्रोध के साथ में हिंसा आती है। कई बारी जो अंदर का जो क्रोध है, अंदर का जो गुस्सा है, वो घूम फिर के हाथ में आ जाता है और हाथ चलने लगते हैं। क्रोध जो है वो नुकसान को लेकर आता है। अगला जो पॉइंट, नुकसान को लेकर आता है। क्रोध की वजह से हम अपने रिश्ते के नुकसान को झेलते हैं, रिश्ते खराब हो जाते हैं। क्रोध की वजह से हमारे कई बार काम बिगड़ जाते हैं, काम खराब हो जाते हैं, है ना। क्रोध की वजह से कई बार हमारा हेल्थ भी खराब हो जाता है, हेल्थ का भी नुकसान हम करते हैं। क्रोध की वजह से तिरस्कार आता है। ठीक है, इनकी फैमिली मेंबर को देखते जाइए, तिरस्कार आता है। या तो क्रोध में हम किसी का तिरस्कार कर देते हैं, जा मुझे तेरा मुंह नहीं देखना आज के बाद, या फिर हमारे क्रोध के कारण हमारे सामने वाला हमारा तिरस्कार कर देते हैं। तो क्रोध तिरस्कार को लेकर आता है। क्रोध घृणा को, नफरत को लेकर आता है। किसको लेकर आता है? नफरत को लेकर आता है। क्रोध के कारण, गुस्से के कारण या तो हम दूसरों से नफरत करने लग जाते हैं, या हमारे क्रोध के कारण दूसरे हमसे नफरत करने लग जाते हैं। हमने प्रेम को खो दिया।
हमने प्यार को खो दिया, नफरत उत्पन्न होती है। क्रोध नफरत लेके आता है, घृणा लेकर आता है। और क्या लेके आता है? बहुत बड़ी फैमिली है इसकी। क्रोध बैर को लेकर आता है। बैर, बैर बंध जाता है आपस में, बैर को लेकर आता है। ठीक है, आप लोग हमेशा, अ, कई बार ऐसे देखने को मिला है कि एक छोटी सी बच्चों को लेकर किसी की आपस में लड़ाई हुई और उस लड़ाई की वजह से सालों सालों उनसे, उनमें बातचीत नहीं होती है। और दोबारा अगर कोई छोटी सी भी बात हो जाती है तो फिर से वो पुराने वाला गुस्सा फिर से जागृत हो जाता है। वो बैर कभी खत्म ही नहीं होता, वो बैर कभी खत्म ही नहीं होता। वो बैर जो क्रोध है वो बैर को लेकर आता है। क्रोध अपमान को लेकर आता है, अपमान को लेकर आता है। हम अपमानित हो जाते हैं या हम किसी और का अपमान कर देते हैं। ये है क्रोध का परिवार। क्रोध के साथ में और भी बातें बहुत सारी हैं जो आती हैं, और लेकिन मैंने जो बताई है, जिद है, घमंड है, हिंसा है, नुकसान, तिरस्कार, घृणा, बैर और अपमान। बाइबल कहती है क्रोध करने वाले को कुछ नहीं मिलता, हवा पकड़ने के समान है, उसे कुछ नहीं मिलता। क्रोध करने वाले व्यक्ति के लिए ये बातें हैं। तो क्रोध जब आता है इन सारी चीजों को लेकर आता है। ठीक है, वचन में क्या लिखा हुआ है? नीति वचन 15:18 इस प्रकार कहता है, क्रोधी पुरुष झगड़ा मचाता है, परंतु जो विलंब से क्रोध करने वाला है वह मुकदमों को दबा देता है। क्रोध करने वाला व्यक्ति झगड़ा लेकर झगड़ा मचाता है, वो झगड़ा करता है, लेकिन जो विलंब से क्रोध करता है वह मुकदमों को दबा देता है। लेकिन विलंब से क्रोध करने वाले लोग अक्सर कम देखे जाते हैं। कितने, कितने देखे जाते हैं? बहुत कम देखे जाते हैं जो विलंब से क्रोध करते हैं। तो क्रोध के कारण झगड़ा, मनुष्य जो क्रोधी पुरुष है वो झगड़ा लेकर आता है क्रोध के कारण। आपको, आप न्यूज़पेपर आप पढ़ते हैं हर रोज, है ना? क्रोध के कारण बहुत से परिवार खत्म हो चुके हैं। गुस्से के कारण बहुत सारे परिवार खत्म हो चुके हैं। और ये क्रोध ऐसा नहीं है कि बड़े लोगों को ही आता है, ये क्रोध बच्चों को भी आता है, पुरुषों को भी आता है, महिला, सबके अंदर। क्यों? सबका स्वाभाविक बात है, सबके अंदर आता है। क्रोधी मनुष्य झगड़ा मचाता है। सभोपदेशक 7 अध्याय इसका 9 पद में इस प्रकार लिखा है, मन में उतावली से, जल्दबाजी में, बहुत जल्दी क्रोध, क्रोधित न हो, क्योंकि क्रोधी, क्रोध मूर्खों के हृदय में रहता है। बहुत जल्दबाजी में क्रोध मत कर, बहुत जल्दी उतावली से क्रोधित मत हो, क्योंकि क्रोध किन के हृदय में रहता है? मूर्खों के हृदय में रहता है। बाइबल, परमेश्वर का वचन, क्रोध करने वाले को, जो उतावली में क्रोध करता है उसको मूर्ख कहता है। क्रोध के कारण हम मूर्ख ठहरते हैं।
क्रोध के कारण हम क्या ठहरते हैं? मूर्ख ठहरते हैं। क्रोध के कारण हमारा नुकसान पता है, आत्मिक क्षेत्र में भी बहुत नुकसान होता है। बहुत छोटी-छोटी बातों को लेकर जो कई बारी अगुवे बोल देते हैं अपने जो विश्वासी भाई बहन हैं उनको अनुशासित करने के लिए, सही तरीके से चलने के लिए, अगर उनको कुछ बोल दिया तो वो उसको सही तरीके से नहीं लेते, क्रोध आ जाता है। क्रोध की वजह से चर्च नहीं आते, चर्च नहीं आते, लंबे समय तक शैतान काम कर जाता है, उनको पता भी नहीं चलता। आत्मिक नुकसान क्रोध के कारण। तो क्रोध, जो उतावले से क्रोध करता है, बाइबल कहती है मूर्ख है वो। अपने जिंदगियों में हम जितने भी क्रोध लेके बैठे हैं दूसरों के प्रति, उसको निकाल दीजिए। उसको बाइबल माफ करने के बारे में बोलती है। वो कोई भी कारण क्यों ना हो, प्रभु, प्रभु से हिम्मत मांगकर उसको, उस क्रोध को बाहर खत्म कर दीजिए उसको। नीति वचन चौदह के सत्रह में इस प्रकार लिखा है, शीघ्र क्रोध करने वाला व्यक्ति मूर्खता का काम करता है। पहले वाले ने देखा वो मूर्ख ठहरता है। नीति वचन चौदह सत्रह कहता है कि वो मूर्खों वाले काम भी करने लग जाता है, मूर्खों के वाले काम उससे हो, होने लगते हैं, और धूर्त मनुष्य से घृणा की जाती है। ठीक है, मैंने बोला था नफरत घृणा लेकर आता है क्रोध। वचन बता रहा है कि व्यक्ति मूर्खता के काम करता है जो क्रोध करता है, और धूर्त मनुष्य से घृणा की जाती है, नफरत के लायक इंसान हो जाता है अपने क्रोध के कारण। हम न्यूज़ में देखते हैं कि आपने कई बार सुना होगा, जैसे कि अभी ये पबजी के बारे में कई सारे केसेस आए थे। माँ बाप ने बच्चे को मना किया कि बेटा नहीं खेलना, मत खेलो, पढ़ाई करो, स्टडी करो, इसके ऊपर ज़्यादातर वो मत दो। बहुत सारे बच्चे मानसिक रीति से बीमार भी हो चुके हैं। एक केस ऐसा देखने के लिए आया कि उसने अपने माँ बाप माँ बाप ने बच्चे को धमकाया, उनको बोला कि तुझे नहीं खेलना पबजी। उस छोटे से बच्चे ने पता क्या करा, अपने पूरे परिवार को ख़त्म कर दिया क्रोध के कारण। एक छोटी सी बात के लिए क्रोध उत्पन्न हुआ और उस क्रोध को कंट्रोल नहीं कर पाए, वो क्रोध इतना आक्रामक हो गया कि अपने परिवार को ख़त्म कर दिया। ये सच बात है। एक टीनेज का लड़का था, ये रोहतक की बात है, Haryana के अंदर, छोटी सी उम्र का लड़का था, परिवार बहुत अच्छा परिवार था, बहुत अमीर परिवार था, और उस बच्चे ने अपने पापा से कहा कि मुझे पैसे दे दो, मुझे पता नहीं उन्हें पाँच लाख मांगे, कितने मांगे, उसको कुछ करवाना था कि मुझे आ, ये ये काम करवाना है, मुझे पाँच लाख रुपए दे दीजिए। उस परिवार के लिए पाँच लाख देना कोई बड़ी बात नहीं थी, लेकिन फिर भी उन्होंने अपने बच्चे को नहीं दिए, अनुशासित करने के लिए कि बेटा अभी नहीं, समय आएगा तो दे देंगे। लेकिन उस बच्चे को इतना गुस्सा आया, इतना ज़्यादा आक्रामक हो गया वो, उसने एक एक करके अपने परिवार के सब लोगों के सिर में गोली मार दी।
अलग-अलग रूम में लेके गया, अपने बूढ़ी दादी को भी नहीं छोड़ा उसने, लेके गया, गोली मार दी। उसकी बहन थी, उससे बड़ी थी, उसको ले जाके गया कि दादी बुला रही, ऊपर ले गया, उसको ले जाके गोली मार दी। परिवार के सारे सदस्यों को उसने मौत के घाट उतार दिया। ये बहुत ज़्यादा टीवी में काफ़ी दिनों तक चल रही थी। अब मैं आपको क्रोध का परिणाम समझाने की कोशिश कर रहा हूं। देखिए, क्रोध का परिणाम हमारे जीवनों में कितना बुरा हो सकता है। क्रोध हमारे जीवन को तबाह करने की कगार पर लेके आ जाता है। ये है क्रोध। लेकिन क्रोध पर हम काबू कैसे पाएं? क्रोध पर हमें काबू पाना है। काबू पा सकते हैं? पा सकते हैं कि नहीं पा सकते? काबू किया जा सकता है। क्रोध को दूसरी बात हम सीखें, क्रोध पर काबू पाना। ठीक, क्रो-, क्रोध पे काबू कैसे पाएं? उन्नीस वचन हम फिर से पढ़ेंगे। हे मेरे प्रिय भाइयों, यह बात तुम जानते हो, इसलिए हर एक मनुष्य सुनने के लिए तत्पर, सुनने के लिए, सुनने के लिए तत्पर। क्रोध पर हमें काबू पाना है तो हमें क्या करना पड़ेगा? सुनने के लिए तत्पर होना पड़ेगा, नम्र होना पड़ेगा। जिस भी, जो भी बात है, हमें पहले उसको ध्यान से सुनने की जरूरत है। क्या करने की जरूरत है? एकदम से आग बबूला होने की जरूरत नहीं है। हमें समझदारी के साथ काम लेने की जरूरत है। वो जो भी बात है, जिस वजह से भी ऐसा माहौल क्रिएट हो रहा है, हमें ध्यान देना है कि हम पहले उस मसले को ध्यान से सुने। सुनने के लिए तत्पर होना है। हम उल्टा करते हैं, हम सुनते कम हैं, बोलते ज़्यादा हैं, और गुस्सा तो हमें सबसे पहले आता है। वचन ही कहता है कि तुम सुनने के लिए तत्पर, बोलने में धीरा और क्रोध में धीमा होना चाहिए। लेकिन क्रोध सबसे पहले आता है, बोलते हम सबसे ज्यादा हैं और सुनते तो हम हैं ही नहीं, सुनते तो हम हैं ही नहीं। आपने पू-, ऊपर देखा, परिणाम देखा, जब नहीं सुनते हैं तो परिणाम वही आना है, परिणाम वही आना है। तो किसी भी मसले को, अ, वो करते हुए जब जिसकी वजह से गुस्सा आपके अंदर पनप रहा है, आप ध्यान रखिए, आप पहले सुने उस बात को, ध्यानपूर्वक सुने कि क्या बात है। किस लिए आप ध्यान से सुनना चाहिए? ताकि हम परिस्थिति को समझ सकें। बिना समझे हम जो क्रोध करते हैं, जो गुस्सा करते हैं, उसका परिणाम बुरा होता है। हमें पहले परिस्थिति को समझ लेना चाहिए, क्या बात है, किस कारण ये हो रहा है, क्यों ये हो रहा है, क्या मतलब है इस चीज़ का। हमें पहले परिस्थिति को समझना चाहिए। हमें सुनना के लिए, सुनने के लिए तत्पर होना है ताकि हम परिस्थिति को समझ सकें। और क्या लिखा है?
ताकि जल्दबाजी में निर्णय लेने से बच सके। हम सुनेंगे तो हम परिस्थिति को समझेंगे, और परिस्थिति को आप समझेंगे तो आप जल्दबाजी में निर्णय नहीं लेंगे। जल्दबाजी में हमें निर्णय नहीं लेना चाहिए। कई बार ऐसा होता है कि क्रोध के कारण हमें किसी और से बात, तीसरे चौथे बंदे के बारे में तीसरे बंदे से बात पता चली, उसने हमें बताया और उसकी बात सुनकर हमें क्रोध आता है, और बाद में पता चलता है कि ऐसी कोई बात थी ही नहीं, क्योंकि हमें जिस बंदे ने जो बात बताई उसमें सच्चाई नहीं थी, और बाद में पता चलता है मैंने क्या-क्या सोच लिया था इसके बारे में, मैंने क्या-क्या बोल दिया था इसके बारे में। पछतावा होता है, फिर मन आत्मा दुखती है, है ना। तो जल्दबाजी में निर्णय लेने से बचने के लिए हमें ध्यान से सुनने के लिए जरूरी है, सुनने के लिए तत्पर होना जरूरी है। बोलने में धीमा होना चाहिए। सामने से शायद वैसी सिचुएशन नहीं होगी कि वो आराम से बोल रहे वहाँ सामने से आकार आक्रामक रीति से लोग बात कर रहे होंगे, गालियां दे रहे होंगे, लेकिन प्रभु का वचन हमें बोलता है, हमें बोलने में धीमा होना है, धीमा होना है। धीमा मतलब हमें नम्रता का व्यवहार अपनाना है। नम्रता के साथ में हम उस बात को डील करने की कोशिश करें, नम्रता का व्यवहार अपनाइए। मुश्किल होता है हमारे लिए जब सिचुएशन ऐसी होती, बस हम जो बोलना है बोल दिया, जो मुंह में आया बोल दिया, जो हाथ में आया मार दिया, और बाद में आप जब आपकी आंखें खुलती हैं, आपका क्रोध शांत होता है, तब सब कुछ खत्म हो चुका होता है, सब कुछ खत्म हो चुका होता है। गलत शब्दों का प्रयोग ना करें। मैं अपने बहुत सारे मसीह भाइयों को भी जानता हूँ, बोलने में बहुत भद्दे शब्दों का इस्तेमाल करते हैं। मैं जानता हूँ, पर्सनली जानता हूँ हमारे मसीह भाइयों को। बच्चों को बोल रहे हैं, गंदी भाषा दे के बोल रहे हैं, आपस में जब बात भी कर रहे हैं किसी व्यक्ति के लिए तो गंदी भाषा का इस्तेमाल कर रहे हैं। गलत शब्दों का प्रयोग करने से बचें। क्रोध की परिस्थिति में हमें बोलने में धीमा होना है, मतलब नम्रता का व्यवहार अपनाना है। गलत शब्दों का प्रयोग ना करें, गाली गलोच ना करें। गाली गलोच जब आप करते हैं, आप अपना परिचय दे रहे हैं कि आप कौन हैं। आप अपने अंदर के व्यक्ति का परिचय दे रहे हैं कि आपके अंदर परमेश्वर का आत्मा है या फिर आप शैतान की आत्मा को लेके घूम रहे हो। आपका परिचय देता है, आपका बोलना, आपके शब्द आपकी पहचान को बताते हैं। अब हमें देखना है कि हम अपनी पहचान समाज के अंदर, अपने परिवार के अंदर किस प्रकार दे रहे हैं, क्या पहचान हमने बनाई है। क्रोध में धीमा हम कैसे हो सकते हैं? अपनी भावनाओं को अपने व्यवहार पर हावी ना होने दे। आपकी जो भावनाएं उमड़ रही हैं, आपकी भावनाएं पवित्र नहीं होंगी। आपकी भावनाएं जो उमड़ रही हैं वो बहुत खतरनाक भावनाएं होंगी, लेकिन उस, उन भावनाओं को अपने व्यवहार के ऊपर हावी ना होने दे। किसी एक व्यक्ति ने, जो बिली ग्राहम जी रहे, बहुत बड़े प्रचारक थे, उनकी पत्नी से किसी ने पूछा कि क्या आप लोगों के इतने नब्बे साल आप लोगों की शादी, मतलब एक साथ काफ़ी समय तक, लंबे समय से तुम लोग, आप लोग साथ में रहे हैं, क्या आपका कब झगड़ा होने की वजह से क्या कभी ऐसी नौबत आई है कि आप लोग तलाक लेने के लिए तैयार हो गए हों? उनका जवाब पता है क्या था? उन्होंने बोला, तलाक की नौबत तो खैर हमने नहीं सोची, लेकिन हमारे मन में ये जरूर आ जाता कि मैं इसको जान से मार दूंगा। जान से मारने की जो दिमाग में प्लान जरूर आ जाता था। तो स्वाभाविक चीज है, लेकिन हमें अपने क्रोध को, अपनी भावनाओं को अपने व्यवहार पर हावी नहीं होने देना है। जब हमारा भावनाएं हमारे व्यवहार के ऊपर हावी हो जाती हैं, फिर हम कुछ परिवर्तित व्यक्ति, एक परिवर्तित व्यक्ति बन जाते हैं। मसीह हमारी ज़िंदगी में दिखाई नहीं देता, ना हमारे शब्दों में दिखाई देगा, ना हमारे कामों में दिखाई देगा, ना हम किसी भी तरीके से हमारे अंदर दिखाई नहीं देगा। क्यों? आपने अपने जीवन में आ, अपनी भावनाओं के ऊपर, आ, भावनाओं को अपने व्यवहार के ऊपर हावी होने दिया। ठीक है, भावनाएं उठेंगी लहर के समान, वो भावनाएं ऊपर नीचे होती रहती हैं, और जब गुस्सा आता है तो भावनाएं बिल्कुल हाई लेवल पे होती हैं। याद रखिए, उन भावनाओं को अपने व्यवहार के ऊपर हावी ना होने दे। इससे आपको मदद मिलेगी आप अपने क्रोध के ऊपर काबू पाने में। किसी ने कहा कि अपने क्रोध पर काबू पाले, नहीं तो क्रोध आपके ऊपर काबू पालेगा। और जब क्रोध अपने आप हमें काबू में कर लेता है तो फिर तबाही मचाता है। बीस में पढ़ते हैं क्या लिखा है, क्योंकि मनुष्य का क्रोध परमेश्वर के धर्म का निर्वाह नहीं कर सकता। क्रोधी जो स्वभाव होता है हमारा, वो उस धार्मिकता का परिचय नहीं देता जिसे परमेश्वर हमारे अंदर देखना चाहता है। समझ रहे हैं आप लोग? जो हमारा क्रोधी स्वभाव है उस धार्मिकता का परिचय नहीं देता जिसे परमेश्वर हमारे अंदर देखना चाहता है। अगर हमें वास्तव में एक धार्मिक जीवन जीना है जो परमेश्वर की धार्मिकता का निर्वाह कर सके, अगर हमें वैसा अगर जीवन जीना है तो हमारे अंदर की जो अनैतिकता है, गंदगी है, बुराई है, उसे साफ करने की ज़रूरत है। क्रोध आता है हमारे अंदर की बुराइयों की वजह से। हमारे अंदर पाप बैठा हुआ है, हमारे अंदर गंदगी बैठी हुई है जो बहुत जल्दी बारूद के जैसे आग पकड़ लेता है और अंदर से वो क्रोध उबाले मारता है और हम क्रोध कर बैठते हैं बिना सोचे समझे, एक बुरे बुरे परिणाम तक हम पहुंच जाते हैं। लेकिन हम किस प्रकार अपने जीवन को ऐसा जीवन जिएं जो परमेश्वर की धार्मिकता का निर्वाह पालन कर सके?
हमारे अंदर की जो गंदगी है, जो अनैतिक बुराई है, वो साफ कैसे होगी, किस प्रकार होगी? जो चीज़ें हमारे अंदर क्रोध उत्पन्न करती हैं, हमें उन्हें निकालने की ज़रूरत है, लेकिन वो निकलेंगी कैसे? एक इक्कीस में पढ़िए क्या लिखा हुआ है। इसलिए सारी मलिनता और बैर भाव की बढ़ती को दूर करके उस वचन को नम्रता से ग्रहण कर लो जो हृदय में बोया गया और तुम्हारे प्राणों का उद्धार कर सकता है। हालेलुया। किस प्रकार हम इस प्रकार के व्यवहार से बच सकते हैं? परमेश्वर के वचन को नम्रता के साथ ग्रहण करें। परमेश्वर का वचन वो चीज़ है, परमेश्वर का वचन वो सामर्थ है जो हमें ऐसी ज़िंदगी जीने से हमें बचा सकता है। हमारी पहचान को एक क्रोधी मनुष्य की पहचान से हटाकर एक नम्र व्यक्ति के रूप में हमें बना सकता है, वो परमेश्वर का वचन है। हमें परमेश्वर के वचन को नम्रता के साथ ग्रहण करना है। हालेलुया। वचन को ग्रहण करने का मतलब क्या है? स्वीकार करना ना, ग्रहण करना। हमारे हाथ में खाना है, वो बोलते हैं भोजन ग्रहण कीजिए। तो भोजन हम कब ग्रहण करते हैं? वो हाथ में है तो हमने ग्रहण नहीं किया, वो भी हमारे हाथ में है। ग्रहण मतलब हम उसको खा लेते, वो हमारे अंदर उतर जाता है, तब हमने उसको ग्रहण किया है। परमेश्वर का वचन भी ऐसे ही है। बाइबल को हमें अपने अंदर उतारना है, अपने हृदय में उतारना है। परमेश्वर के वचन को हमें नम्रता के साथ ग्रहण करना है। हालेलुया। नम्रता के साथ परमेश्वर के वचन को ग्रहण करने का मतलब है परमेश्वर के वचन के अनुसार अपनी जिंदगी को जीना। हालेलुया। बाईस में क्या लिखा है? परंतु वचन पर चलने वाले बनो और केवल सुनने वाले ही नहीं जो अपने आप को धोखा देते हैं। वचन पर चलना जरूरी है। हम इस वक्त वचन क्या कर रहे हैं? क्या कर रहे हैं? हम सुन रहे हैं, लेकिन हमें सिर्फ सुनने वाला नहीं बनना है, हमें वचन को के ऊपर चलने वाला बनना है। आज्ञाकारिता के साथ वचन के अनुसार चलें, तब हम उस अनैतिक गंदगी और बुराई से बच सकेंगे जो हमारे अंदर पनपती है। हालेलुया। आज्ञाकारिता के साथ जो वचन कहता है मैं वैसे ही अपने जीवन को जीऊंगा, जो वचन कहता है मैं उसे करूंगा। हमें क-, करने के ओर हम पहुंचते नहीं है, हम सिर्फ सुनने तक सीमित रहते हैं। सुन लिया उसके बाद बस कोई लेना देना नहीं है वचन के साथ। बाइबल कहती आज्ञाकारिता के साथ उस वचन के अनुसार चलें। आज्ञाकारिता के साथ चलने के लिए वचन हमें कहता है, इसलिए बाइबल जो हमें बता रही है उसको हमें ध्यान से देखने की ज़रूरत, समझने की ज़रूरत है कि वचन को जान लेना मात्र काफ़ी नहीं है, सुन लेना मात्र काफ़ी नहीं है। जान लेने के साथ साथ हमें आज्ञाकारी भी बनना है, प्रभु के वचन का आज्ञाकारी भी बनना है। हालेलुया। जब तक हम आज्ञाकारिता में प्रभु के वचन को लेकर नहीं आते, प्रभु जो वचन में कह, कह रहा है उस वचन के अनुसार अगर मैं अपना जीवन नहीं जी रहा हूँ, उस वचन के अनुसार अगर मैं नहीं चल रहा हूँ, उस वचन के अनुसार अगर मेरा चरित्र नहीं है, तो सच में मैं यीशु मसीह का चेला नहीं हूँ। अगर मुझे यीशु का सच्चा चेला बनना है, सच्चा बेटा बेटी बनना है, तो हमें वचन को आज्ञाकारिता के साथ में अपनाने की ज़रूरत है। वचन के आज्ञाकारी बने, वचन के प्रति आज्ञाकारिता रखें। हालेलुया। तेईस में क्या लिखा है? क्योंकि जो कोई वचन का सुनने वाला हो और उस पर चलने वाला न हो तो वो उस मनुष्य के समान है जो अपना स्वाभाविक मुंह दर्पण में देखता है, इसलिए कि वह अपने आप को देखकर चला जाता है और तुरंत भूल जाता है कि मैं कैसा था। कि सुबह अपना वो कह रहा है कि जो सुनने वाले होते हैं वो किस प्रकार होते हैं, उन्होंने अपना मुंह आईने में देखा, उसके बाद वो क्या हुआ, चले गए। अब उस उसने जो आईने में देखा उसके जीव दिन, दिन भर के साथ में उसका कोई कनेक्शन नहीं है, वो उसको याद भी नहीं करता कि मैंने अपने आप को देखा था, मैं कैसा था, वो याद भी नहीं करता। हमारा स्वभाव वचन के प्रति ऐसा ही होता है, हम वचन को सुन लेते हैं, क्या करते हैं, सुन लेते हैं और उस पर हम मनन नहीं करते। हम ये नहीं सोचते कि वचन जो मैं सुन के आया हूँ वो मुझे क्या कह रहा था, जो मैं सुन के आया हूँ उसके द्वारा परमेश्वर मुझे क्या सिखाना चाह रहा था। हम इस व्यक्ति के तरह भूल जाते हैं, कोई लेना देना नहीं रखते। इधर से सुन लिया वचन और इधर से निकल गए, फिर से वैसे जिंदगी जीनी है, फिर से वैसे ही बातें, फिर से ही वैसे ही कर्म, फिर से वैसे ही भाषा, फिर से वैसे ही बोली। अपने आप को धोखा दे रहे हैं, उससे ज़्यादा कुछ नहीं कर रहे। वचन पर चलने वाले बनना हमें जरूरी है, सिर्फ सुनने वाले नहीं बने। वचन को सुने, उसके अनुसार आज्ञाकारिता के साथ चलें। अगर हम इस प्रकार का व्यवहार, इस प्रकार का जीवन हमारा नहीं है, तो हम यीशु के चेले तो बिल्कुल नहीं हैं और हम अपने आप को धोखा दे रहे हैं। क्या कर रहे हैं? धोखा दे रहे हैं। मेरे को तो वचन आता है, इतने साल से मसीह में देखो मेरे को वचन आता है, मैं सब जानता हूं वचन के बारे में। वचन के बारे में आप जानते जरूर हैं, लेकिन चलते कितने हैं वो मायने रखता है। वचन तो शैतान भी जानता है, दुष्ट आत्माएं भी जानती हैं और विश्वास भी करती हैं, क्या हम वचन के अनुसार हमारा आचरण है? क्या हम वचन के अनुसार चल रहे हैं कि नहीं चल रहे हैं? तेईस चौबीस के आधार पर हम सीखते हैं, परमेश्वर के वचन को हल्के में ना लें, हल्के में मत लीजिए इसके वचन को, बहुत हल्के में मत लीजिए। जब हम सुन के चले जाते हैं, उसको भूल जाते हैं, उस पर आचरण नहीं करते, इसका मतलब आपने उसको इग्नोर कर दिया, भूल गए आप, आपने उस पर मनन नहीं किया कि प्रभु मुझसे क्या बात कर रहा था। वचन हमसे बात करता है, प्रभु का कलाम जिंदा कलाम है, जीवित कलाम है, उसमें सामर्थ है, उसमें रोशनी है। हालेलुया। लेकिन जब हम सुन के भूल जाते हैं, फिर से पुरानी जिंदगी में लौट जाते हैं, वही काम वही सब कुछ, मनन नहीं किया, देखा नहीं प्रभु ने मुझे क्या कहा, तो हम क्या कर रहे हैं? हल्के में ले रहे हैं परमेश्वर के वचन को, हल्के में ले रहे हैं। प्रभु कहता है वचन के अनुसार झूठ मत बोलो, हम झूठ बोलते हैं, हल्के में ले रहे हैं। प्रभु कहता है कि तुम इकट्ठा मत होना मत छोड़ो, संगति करना मत छोड़ो, लेकिन हम संगति में आते ही नहीं हैं। क्या कर रहे हैं? हल्के में ले रहे हैं। पाप करते जाते, छोटे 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 पाप, कोई नहीं प्रभु तो माफ कर देता है, हल्के में ले रहे हैं प्रभु के वचन को। प्रभु के वचन को हल्के में ना लें। हालेलुया। परमेश्वर का वचन परमेश्वर के दिल की धड़कन है। परमेश्वर का वचन उसके मुंह से निकली हुई सांसें हैं, जो परमेश्वर का वचन है। इसे हल्के में मत लीजिए। पच्चीस पढ़ लेते हैं। पर जो व्यक्ति स्वतंत्रता की सिद्ध व्यवस्था पर ध्यान करता है वह अपने काम में इसलिए आशीष पाएगा कि सुनकर नहीं पर वो वैसा ही काम करता है। हालेलुया। जब हम परमेश्वर के वचन को ग्रहण करते हैं, जब आज्ञाकारिता के साथ उस पर हम चलते हैं, जब हम परमेश्वर के वचन को गंभीरता के साथ में अपने जीवन में कार्य करते हैं, परमेश्वर का वचन हमें आशीष देता है। हालेलुया। क्या करता है? हम अपने कार्यों में भी क्या पाएंगे? आशीष पाएंगे। हालेलुया। वचन को आज्ञा नम्रता के साथ ग्रहण करने के द्वारा, वचन के अनुसार चलने के द्वारा, वचन को हल्के में ना लेके गंभीरता के साथ लेने के द्वारा, उसके द्वारा कार्य करने के द्वारा हम आशीष पाते हैं। क्या पाते हैं? आशीष किसको चाहिए? सबको चाहिए। पर हमारा स्वभाव, हमारा क्रोध कई बारी हमें हमारे परमेश्वर की आशीषों को हमारे ऊपर ही रोक देता है। हमारा क्रोध, हमारा क्रोध परमेश्वर की आशीषों से हमें दूर कर देता है। इसलिए इस क्रोध के ऊपर हमें काबू पाने की ज़रूरत है। ठीक है, क्रोध के बारे में हम बात कर रहे थे। क्रोध को के परिणाम को हमें समझना है।
स्वाभाविक चीजें आएगा, लेकिन परिणाम को समझ लीजिए जब हम आक्रामक रीति से इसको अपने व्यवहार में लाते हैं। क्रोध पर हमें काबू पाना है, इसके लिए हमें सुनने के लिए तत्पर होना है, नम्र होना है। किस लिए क्या मदद करेगा नम्र होना, तत्पर होना सुनने के लिए? सुनने के द्वारा, नम्र होने के द्वारा हम परिस्थिति को समझ सकेंगे और क्या कर पाएंगे, हम जल्दबाजी में निर्णय नहीं लेंगे। और क्या करना है, बोलने में हमें धीमा होना है। वचन एक का उन्नीस कहता है बोलने में धीमा होना है। इससे क्या होगा, धीमा होने का मतलब क्या है, नम्रता के व्यवहार को हमें अपनाना है, गलत शब्दों का प्रयोग नहीं करना है। क्रोध करने में हमें धीमे होना चाहिए और अपनी भावनाओं को अपने व्यवहार पर हावी हम ना होने दें। इनकी जड़ जो है हमारे अंदर की जो अनैतिक बातें हैं, गंदगी है, वो है, उससे हम कैसे साफ कर सकते हैं? परमेश्वर के वचन को नम्रता के साथ ग्रहण करने के द्वारा, एक इक्कीस में लिखा है, आज्ञाकारिता के साथ वचन के अनुसार चलने के द्वारा हम उन बातों से, उस स्वभाव से मुक्त हो सकते हैं। हमें मदद मिल सकती है अपने क्रोध के ऊपर काबू पाने में। परमेश्वर के वचन को हम हल्के में ना लें। प्रभु का वचन सामर्थ्य वचन है, प्रभु की वाणी है, प्रभु के दिल की धड़कन है, प्रभु की श्वास है प्रभु का वचन। इसे हल्के में हम ना लें। परमेश्वर के वचन को गंभीरता से लें और उसी के अनुसार कार्य करें। हम अपने कार्यों में जब हम ऐसा करते हैं, हम अपने कार्यों में भी आशीष पाएंगे, हम अपने क्रोध के स्वभाव से भी छुटकारा पाएंगे और हम अपने कार्यों में भी क्या करता है ये फिर आशीष लेकर आता है। हालेलुया। तो क्रोध हमारे जीवनों में कार्य करता है और हम प्रभु, हम कई, हम इस बात को नकारेंगे नहीं कि कई बार हमने क्रोध में ऐसी बातें बोली हैं जिन, जिनके द्वारा हमने दूसरों की आत्माओं को तोड़ा है। क्रोध के कारण हमने कई बार ऐसे काम किए हैं जिनके कारण हमारे रिश्तों में खटास आ गई है, रिश्तों में दूरी आ गई है, टूट गए हैं लगभग रिश्ते। क्रोध के कारण हम, हमारे बच्चे भी शायद हमसे नफरत करते हैं। हमारे बच्चे भी ये नहीं चाहते कि मम्मी पापा घर पे रहे, वो चाहते हैं भाई अपने काम पे जाएं। क्यों? बहुत क्रोध करते हैं। क्रोध के कारण हमने अपनी नौकरियां खो दी हैं। क्रोध के कारण हमने अपना सम्मान, सम्मान खो दिया है। कई बार हमने, हम इन चीज़ों को नकार नहीं सकते, ऐसा हमने किया है, होता है ऐसा। लेकिन आज वचन में जो हमने सीखा है, प्रभु का वचन हमारी मदद कर सकता है क्रोध को काबू पाने के लिए। आइए अपनी जगह पे हम खड़े हो जाएं।